Hello everyone, hope you all are doing good. ज्ञान तो बहुत लोग देते हैं कि Driving Test में आपको ऐसे करना है या Driving Test में आपको वैसे करना है, बट ये कोई नहीं बताता कि क्या करने से आप पास हो सकते हैं या क्या करने से आप फेल हो सकते हैं। सो, इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि एग्जामिनर की मार्किंग स्कीम क्या होती है, कौन-कौन से पैरामीटर्स ऐसे होते हैं जिसमें एग्जामिनर हमको टेस्ट करता है एक Drive Test में। सो, बिल्कुल वेट नहीं करते हैं और इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सो, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, सो ये है record of G two examination और हम इसको बोलते हैं टेस्ट मार्किंग स्कीम्स। अब ये जी टू एग्जामिनेशन इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि आप इसको पास करते हैं तो आप जी टू एग्जाम को पास करते हैं, तो जी टू एग्जिट एग्जाम भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ, I guess now it is little better, ठीक है। तो शुरुआत में आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स हो गई हैं जो फील्ड हैं। उसके अलावा हमारे पास जो आता है, जैसे आप टर्न कैसे ले रहे हो या आप लेन चेंज कैसे करते हैं, बिजनेस रेजिडेंशियल एरियाज़ में आप कैसे ड्राइव करते हैं, तो आपके ये सारे पैरामीटर्स इसमें चेक किए जाते हैं। अब हम इन सारे पैरामीटर्स को एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो है टर्न्स। तो जब भी आप टर्न ले रहे हैं तो उसको इन्होंने चार कैटेगरी में क्लासीफाई किया है। पहली चीज़ ये है, एक मिनट में अपना मार्कर ऑन कर लेता हूँ, I need a pen, okay. तो पहली चीज़ है कि आप कैसे अप्रोच कर रहे हैं। दूसरी चीज़ है कि अगर आपको रुकना पड़ रहा है तो आप कैसे रुकते हैं। अगर आपको टर्न ले करना है, जब आपको टर्न करना है या जैसे आपका वो कंटिन्यूसली अगर आपका स्टॉप साइन नहीं है और या फिर अगर आपका सिग्नल ग्रीन है तो उस केस में आपको रुकना नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्टली टर्न कर जाओगे। और अगर आपका स्टॉप साइन है तो आप स्टॉप करके कैसे टर्न करते हो। और चौथी चीज़ कैसे है कि आप उस टर्न को कंप्लीट कैसे करते हो। तो चार कैटेगरीज में डिवाइडेड होता है आपका टर्न। फर्स्ट कैटेगरी है अप्रोच। तो जब भी हम अपने टर्न को अप्रोच करते हैं तो हमें ट्रैफिक चेक करना है। तो ये तो आपने बहुत लोगों से सुना होगा, इनफैक्ट अपने इंस्ट्रक्टर से सुना होगा कि ट्रैफिक चेक करना है टाइम टू टाइम। तो कब कब ट्रैफिक चेक करना है वो हमें इस एग्जामिनेशन स्कीम से पता चलेगा। तो आपने अपना ट्रैफिक चेक किया, आपने अपने मिरर्स देखे, और अगर इन केस आपको टर्न जब आप कर रहे हो तो आपको अपना ब्लाइंड स्पॉट भी चेक करना है, तो आपने ब्लाइंड स्पॉट चेक किया या नहीं किया, ठीक है। उसके बाद आप कौन सी लेन से टर्न कर रहे हो। लेट्स से कि आपको राइट टर्न करना है, और अगर आपको राइट टर्न करना है तो आप राइट लेन से टर्न कर रहे हो या आप मिडल लेन से टर्न कर रहे हो, तो वो आपका लेन चेंज चेक करते हैं कि आप कौन सी लेन से टर्न करने वाले हो, ठीक है। फिर आपने सिग्नल दिया नहीं दिया, या तो आपने सिग्नल टाइम पे दिया या आपने सिग्नल को लेट दिया, बिल्कुल एंड मोमेंट पे आपने सिग्नल दिया। जो एक रफ आइडिया कहा जाता है कि जब सिग्नल कितनी कितनी देर पहले देना है, तो आपके टर्न से एटलीस्ट पहले वो seven to eight times blink हो जाए। तो इतना टाइम का ध्यान रखिए कि वो at least seven to eight times blink हो जाए।
फिर वो चेक करते हैं स्पीड, तो आप ब्रेक कैसे मार रहे हो, आप इवनली स्मूथली ब्रेक कर रहे हो अपनी गाड़ी को, और या फिर आपने बहुत स्लो ब्रेक किया और एंड में आपको रियलाइज हुआ कि आपकी स्पीड बहुत तेज़ है और आपने एकदम एब्रप्टली या बहुत तेज़ ब्रेक कर दिया है, तो आप कैसे अपनी ब्रेक्स गाड़ी को रोक रहे हो वो देखेंगे। और फिर अगर आपके स्लोली कोई गाड़ी आगे चल रही है तो आपने उससे टू टू थ्री सेकेंड्स का गैप मेंटेन रखा है या आपने गैप मेंटेन नहीं रखा है। अब आते हैं हम स्टॉप। अगर आपको उस सिग्नल पे, अगर वो रेड लाइट है या वो अगर वो स्टॉप साइन है कंट्रोल सिग्नल पे, तो आप कैसे बिहेव करते हो। तो पहली चीज़ है कि आपने प्रॉपर स्टॉप लिया या नहीं लिया। जैसे अगर आपका रेड सिग्नल है और आपको राइट टर्न लेना है and you are allowed to take a right turn, ठीक है, इन दैट केस ऑल्सो आपको उसको स्टॉप साइन क्रिएट करना है। सो, आपको वहाँ पे तीन सेकंड के लिए स्टॉप होना है, आपको ट्रैफिक चेक करना है, पेडिस्ट्रियन चेक करना है, उसके बाद मूव करना है। तो आपने इस पर रोल ओवर स्टॉप लिया। रोल ओवर स्टॉप ये होता है कि लेट्स से आप फोर्टी की स्पीड पर आ रहे हो, आपने गाड़ी को ब्रेक किया बट वो आपकी गाड़ी जीरो पे नहीं है, बिल्कुल स्टॉप नहीं हुई, या तो वो फाइव की स्पीड पर, सेवन की स्पीड पर, टेन की स्पीड पर है, और फिर आपने उसको एक्सेलरेट करना शुरू कर दिया टर्न लेने के बाद। पोजीशन क्या थी आपकी, ठीक है, तो अगर आप किसी गाड़ी के पीछे खड़े हो तो क्या आपको उसके रियर व्हील्स और जो पेवमेंट जो टच होता है जिसकी हम बात करते हैं वो दिख रहा है, नहीं दिख रहा है। अगर आपकी लाइन है, अगर आप फ्रंट पे खड़े हो तो आप लाइन के ऊपर हो या नहीं हो, आपकी गाड़ी स्ट्रेट है या नहीं है, व्हील्स टर्न है, तो ये सारी चीज़ें वो आपकी चेक करते हैं। और उसके बाद जब आप रुके हो तो भी आपको बीच में एक बार ट्रैफिक चेक करना है, आपने पीछे का देखिए, डिफेंसिव ड्राइविंग का ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आप अगर आप खड़े भी हैं तो भी आप अपना बीच बीच में ट्रैफिक चेक कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जब आप टर्न लेते हैं तो उसके बाद अगर आप स्टॉप पोजीशन पे थे, आपने स्टार्ट करना शुरू किया है, या अगर आप आ भी रहे हैं, आप, आपका अलाउड है टर्न, स्टिल आपको लेफ्ट राइट लेफ्ट जरूर चेक करना है। तो आपको एग्जामिनर्स ने बताया होगा, मैंने आपको वीडियोस, अगर आपने मेरे जी टू या जी के वीडियोस देखे होंगे तो उसमें मैं हमेशा बोलता हूँ कि कभी भी आपको इंटरसेक्शन क्रॉस करते हैं तो आपको लेफ्ट राइट लेफ्ट देखना है। ब्लाइंड स्पॉट अगर आप टर्न कर रहे हो तो आपने ब्लाइंड स्पॉट चेक किया नहीं किया, ठीक है। आप गियर चेंज कर रहे हैं, अगर आपको गियर चेंज करना है तो आप एक हाथ से गाड़ी संभाल पा रहे हो, अपनी नहीं संभाल पा रहे हो, ठीक है। स्पीड आपकी क्या है, गैप आपका कितना है, ठीक है। अगर आपको गाड़ी एक्सेलरेट करनी है तो आप कितना टाइम ले रहे हो, बहुत तेज़ी से कर रहे हो या बहुत स्लोली कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें वो आपसे चेक करते हैं। दूसरी चीज़ जो है कि आप टर्न प्रॉपर ले रहे हो या नहीं ले रहे हो। हो सकता है कि आप लास्ट लेन से टर्न ले रहे हो बट आपने टर्न, आपने रादर देन लास्ट लेन आपने फर्स्ट लेन में टर्न कर दिया, तो आप जैसे हम बोलते हैं कि फर्स्ट लेन से फर्स्ट लेन में टर्न करना है, बट आपने फर्स्ट लेन से सेकंड लेन पर टर्न किया तो आपने वाइट टर्न लिया, तो वो सारी चीज़ें भी वो आपकी चेक करते हैं। तो यही जो मैं आपको डिस्कस कर रहा था कि आपने फर्स्ट लेन से सेकंड लेन में टर्न लिया तो वो यही आ गया कि रॉन्ग लेन, और आपका रॉन्ग लेन में तो आपने टर्न नहीं लिया, और उसके बाद नॉट मूव राइट। तो जैसे कि आपको लेफ्ट टर्न करना है तो आप हमेशा लेफ्ट टर्न लेते हो तो आप पासिंग लेन में टर्न करते हो, और अगर वहाँ पे दो लेन्स हैं तो आपको जो लेफ्ट मोस्ट लेन है वो पासिंग ट्रैफिक के लिए छोड़नी है, तो आपने लेन चेंज करी या नहीं करी।
ट्रैफिक चेक आपने किया नहीं किया, आपको कुछ भी करना है तो आपको ये ट्रैफिक चेक जरूर करना है, अपने तीनों मिरर्स देखने हैं और अगर आप कोई भी इंटरसेक्शन क्रॉस कर रहे हो तो आपको लेफ्ट राइट लेफ्ट जरूर देखना है। अगेन स्पीड, आपकी स्पीड क्या थी, स्पीड आप ओवर स्पीड थे या फिर आपने स्लोली एक्सेलरेट कर रहे हो या स्लोली चला रहे हो गाड़ी, वो सब आपकी वो चेक करते हैं, ठीक है। ये भी कभी-कभी क्या होता है कि हम बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं जब हम टेस्ट देते हैं, तो हमें लगता है कि यार थोड़ा स्लोली गाड़ी को उठाते हैं और हम इतना ना आ, मतलब अगर 40 की लिमिट है तो हम आ, बहुत धीरे-धीरे गाड़ी को 40 पे लेके जाते हैं, तो वो भी गलत है। आप नॉर्मली अपनी गाड़ी चलाइए जैसे आप चलाते हैं, भूल जाइए कि आपके साथ कोई एग्जामिनर बैठा है और नॉर्मली आप अपनी गाड़ी को स्पीड अप करिए। तो अब अगले चीज़ पे चलते हैं। तो अब अगर आपको आ, कोई इंटरसेक्शन पे, जैसे नॉर्मल इंटरसेक्शन है, जैसे टर्न था और आपको स्ट्रेट जाना है बट आपको वो रुक के थ्रू जाना है, तो उसको भी इन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, कैसे आप अप्रोच कर रहे हो इंटरसेक्शन को, कैसे आप स्टॉप कर रहे हो और कैसे आप अपनी गाड़ी को आगे स्टार्ट करते हो। अगेन जब आप स्टॉप कर रहे हो, क्योंकि आपको लेन चेंज नहीं होगा क्योंकि आपको स्ट्रेट जाना है, तो आपने ट्रैफिक चेक किया नहीं किया, आपने तीनों मिरर्स देखे नहीं किए, हो सकता है कि पीछे वाली गाड़ी बहुत तेज़ है आपके, तो उस हिसाब से आपको अपनी डिफेंसिव ड्राइविंग के अकॉर्डिंगली आपको मैनेज करना है। स्पीड, कैसे आप ब्रेक कर रहे हो, अगर आपको ब्रेक करनी पड़ती है तो क्योंकि स्टॉप है तो आपको ब्रेक करनी पड़ेगी, और अगर आपकी गाड़ी कोई और आगे चल रही है तो आपने उससे टू टू थ्री सेकेंड्स का गैप लेके चल रहे हो या नहीं चल रहे हो। इवन आपकी स्पीड टेन किलोमीटर्स पर आवर या फिफ्टीन किलोमीटर्स पर आवर भी है तो भी, क्योंकि आप रुकने वाले हो। स्टॉपिंग अगेन, आपने फुल स्टॉप लिया, गाड़ी बिल्कुल ज़ीरो पे हुई, एक बार बिल्कुल स्टैंड स्टिल हुई या नहीं हुई, या फिर आपका रोल ओवर है कि आप दो तीन चार की स्पीड पे आपकी गाड़ी लगातार चलती जा रही है। पोजीशन क्या है जब आपने स्टॉप किया, आपको रियर व्हील्स या, या आपको रोड, जो आपके व्हील्स और रो, रोड दिखाई दे रही है उनको नहीं दिखाई दे रही है, या आप लाइन के ऊपर तो नहीं हो अगर आपकी फर्स्ट कार है। अगेन ट्रैफिक चेक, जो हम बात करते हैं कि आप खड़े भी हो तो भी आपको ट्रैफिक चेक करना है। उसके बाद जब आप एक्सेलरेट करना शुरू करते हो या अपनी स्टॉप रेड लाइट से या स्टॉप साइन से आप अपनी गाड़ी चलाना शुरू करते हो तो आपको डेफिनेटली देखना है लेफ्ट राइट लेफ्ट। हो सकता है कोई इमरजेंसी व्हीकल आ रहा हो, हो सकता है कोई पेडेस्ट्रियन रोड क्रॉस कर रहा हो, तो आपको ये चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगेन अगर आपको गियर गियर आपको चेंज करना है तो आप कैसे गियर चेंज कर रहे हो, एक हाथ यूज़ कर रहे हो या दो हाथ से आप गाड़ी का स्टीयरिंग संभाल रहे हो, ठीक है। ट्रैफिक चेक, तो आपने ट्रैफिक चेक किया नहीं किया। देन आपने अगर सॉरी सॉरी अबाउट दैट, तो अगर आपने स्पीड जो आप एक्सेलरेट करते हो तो आप स्लोली एक्सेलरेट करते हो या आप फास्टली एक्सेलरेट करते हो। उसके अलावा जो आपके नॉर्मल थ्रू इंटरसेक्शन होते हैं जहाँ पे आपकी ग्रीन लाइट होगी या आपका स्टॉप साइन नहीं है, तो उसमें भी आपको ट्रैफिक चेक करना है, लेफ्ट राइट लेफ्ट हर इंटरसेक्शन को क्रॉस करते हुए देखना है, मिरर चेक करना है कि अपना बैक मिरर्स पे देखना है पीछे से कोई कार तो नहीं आ रही है, कोई इमरजेंसी व्हीकल तो नहीं आ रहा है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो बहुत लोग मिस करते हैं कि उनको लगता है कि यार वो स्पीड अपनी स्लो कर लेते हैं, वो ये नहीं देखते कि हमारा स्टॉप साइन है नहीं है, वो 40 से 20 या 30 पे ले आते हैं अपनी गाड़ी, तो वो नहीं करना है। तो अगर आप अपनी स्पीड को मेंटेन नहीं रखेंगे तो वो आपका नेगेटिव पॉइंट होगा। और अगर कोई हैजार्ड है बीच में या कोई जैसे कोई उन्होंने ब्लॉक कर रखा है या कोई ऑब्स्टेकल है तो उसको उसके अकॉर्डिंगली आप अपनी स्पीड कम कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। So not slow for hazard. So अगर कोई हैजार्ड है तो उसके लिए आपने गाड़ी रोकी या नहीं रोकी, या हो सकता है कि इमरजेंसी व्हीकल आ रहा हो तो आपने गाड़ी रोकी नहीं रोकी। और अगर आपके आगे या पीछे कोई गाड़ी है तो आपका गैप जो है आगे वाली गाड़ी से वो two to three seconds maintain होना चाहिए। और अगर आपको लेन चेंज करनी पड़ती है या आपको ट्रैफिक चेक करते हो तो अगेन मिरर्स आपने देखे या नहीं देखे। और जो दूसरी चीज़ होती है जो बहुत कम लोग आपको बताते हैं वो है कि बहुत बार रोड्स पे आपके कर्व्स होते हैं बीच में, तो वो ये भी चेक करते हैं कि आप कर्व पे कैसे ड्राइव करते हो, कि आप अपनी गाड़ी को प्रॉपरली हैंडल कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। तो उसमें वो क्या चेक करते हैं आपका, क्या आप अपनी स्पीड मेंटेन कर रहे हो। लेट्स से कि आप हाईवे पे हो, वहाँ पे आपकी स्पीड हंड्रेड है और आपके रोड पे कोई थोड़ा सा कर्व आया, तो क्या आपकी स्पीड हंड्रेड मेंटेन है या आपको गाड़ी को लेन में बीच में रखने के लिए आपकी स्पीड कम हो गई या आपने ब्रेक पे पैडल रख दिया, तो आप कैसे ड्राइव कर रहे हो। तो यही चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि आपने ब्रेक तो नहीं मारी या आपने आपकी स्पीड तेज़ तो नहीं होगी और या फिर आपकी स्टेडी स्पीड नहीं है। तो ये सारी चीज़ें चेक करते हैं और आप लेन को मेंटेन कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, कहीं आप लेन के बाहर तो नहीं निकल जाते हो या आप आ, कोई किसी साइड पे ज़्यादा क्लोज तो नहीं हो रहे हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वो आपकी चेक करते हैं। Moving on to the next part, now normal lane change. जैसे आपको देखा होगा कि अगर वो सिटी ड्राइविंग है या हाईवे ड्राइविंग है तो दोनों में वो हमसे लेन चेंज करवाते हैं। तो जब आपसे वो लेन चेंज करवाते हैं तो वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हम ये ट्रैफिक चेक करें कि क्या सिचुएशन है, क्योंकि उनकी जो स्टेटमेंट होती है वो ये होती है change lane when it is safe to do so. तो ये नहीं होता कि उन्होंने बोला लेन चेंज और हमने इमीडिएटली लेफ्ट या राइट लेन चेंज कर ली विदाउट ऑब्जर्विंग द ट्रैफिक, और वो किसी के लिए भी डेंजरस हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है। तो हमने ट्रैफिक चेक किया नहीं किया, मिरर चेक करे या नहीं करे, जब हम लेन चेंज कर रहे हैं तो हमने ब्लाइंड स्पॉट चेक किया नहीं किया, सिग्नल हमने कितनी देर पहले दिया, तो वही जैसे मैंने आपको बताया था कि at least seven to eight times blink होना चाहिए, तो वो आपका at least two to three seconds पहले आपने सिग्नल अपना दिया या नहीं दिया। और उसके बाद जो दूसरी चीज़ होती है कि जैसे इमीडिएटली अगर हमारी कोई नेक्स्ट लेन जिसमें हमें मूव करना है वहाँ से कोई गाड़ी क्रॉस कर रही है तो उससे भी हमने टू टू थ्री सेकेंड्स का गैप लिया या नहीं लिया। ये मत करना कि बस उसके आप जैसे वो गाड़ी क्रॉस कर रही है और इमीडिएटली आपने लेन चेंज कर दी है, क्योंकि अगर उसने ब्रेक मार दी तो आप उसमें बम्प कर जाएंगे, ठीक है। स्पीड क्या है आपकी लेन चेंज करते हुए, आप स्पीड अपनी मेंटेन कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, स्पीड बढ़ रही है कम हो रही है, तो ये भी चेक किया जाता है, ठीक है। आपका स्टीयरिंग कैसे आप बिहेव कर रहे हो, आप उसको एब्रप्टली बहुत ज़्यादा शार्प चेंज कर रहे हो या नॉर्मली रूटीन में जैसे आपका चलाते हो नॉर्मली आप चेंज कर रहे हो।
आप गाड़ी को कंट्रोल कर रहे हो, एक हाथ से कर रहे हो, दो हाथ से कर रहे हो, तो ये तो आपको बताया ही जाता है कि आपको दो हाथ से कंट्रोल करना है। और जो रेफरेंस दी जाती है वो आपको क्लॉक की तरह दी जाती है कि आपको जो अपने हाथ हैं वो आपको टेन और टू पे रखने हैं। तो जैसे घड़ी में आपका आता है ना, तो टेन और टू पे आपको हाथ रख के गाड़ी चलानी है। तो कोशिश करिएगा कि एक हाथ से गाड़ी ना चलाएं। और सिग्नल कि जब आपने लेन चेंज कर ली तो आप उसके बाद सिग्नल को बंद कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये आपका दोनों में चेक होगा। तो नॉर्मल अगर सिटी ड्राइव है तो आपका बिजनेस एरिया जैसे हो गया और आपका एक्सप्रेस वे, तो दोनों में आपका चेक करेंगे कि आपकी लेन चेंज कैसी है, क्योंकि आपका जी टेस्ट है या जी टू एग्जिट टेस्ट है तो इसमें आपका हाईवे ड्राइविंग भी आएगा। इसके अलावा हमारी जो ड्राइविंग होती है वो होती है बिजनेस एरिया में, जहाँ पे यूजुअली जो स्पीड लिमिट होती है वो फिफ्टी के आसपास होती है, और आपकी रेजिडेंशियल एरिया में ड्राइविंग होती है जहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली दोनों तरफ घर होते हैं, तो वहाँ पे आपकी स्पीड लिमिट कुछ थर्टी या फोर्टी किलोमीटर्स पर आवर होती है। सो अगेन, जब आप सिटी ड्राइविंग, जब आप नॉर्मल ड्राइविंग करते हो तो आप अपना ट्रैफिक चेक बीच बीच में करते हो या नहीं करते हो। कोई हैजार्ड है, कोई गाड़ी आपकी पार्क है तो आप उससे कैसे बिहेव करते हो, कैसे आप उसको क्रॉस करते हो। एवरी टेन सेकेंड आप अपना मिरर चेक करते हो या नहीं करते हो। आप लेन में अपनी गाड़ी चला रहे हो, लेन प्रॉपरली मेंटेन कर रहे हो नहीं कर रहे हो, ठीक है। स्पीड, स्पीड लिमिट, आप ओवर स्पीड लिमिट हो या आप अंडर स्पीड लिमिट हो, दोनों ही गलत हैं। अगर आप ओवर हो तो भी गलत है और अगर आप अंडर हो तो भी गलत है। और उसके अलावा आपका एक और चीज़ होता है कि आप ज़रूरी नहीं है कि फोर्टी है तो अगर कोई गाड़ी पार्क है तो आप बहुत तेज़ी से फोर्टी पे ही उसको क्रॉस करेंगे, आप स्लो कर सकते हैं। कोई बम्प है रोड पे तो आपको गाड़ी स्लो करनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो चीज़ आप नॉर्मल जैसे आप ड्राइव करते हैं उसको लेके चलिएगा। ये मत सोचिएगा कि बस एग्जामिनर है तो बस जो मुझे बुक्स में पढ़ा है मैंने कि फोर्टी की लिमिट है, फोर्टी में चलानी है तो ऐसे ही चलानी है, ऐसा मत सोचिएगा। अगेन स्पेसिंग नॉर्मली वही टू टू थ्री सेकेंड का गैप आपको हर समय मेंटेन करना है, और अगर आप स्टॉप पोजीशन में हैं तो आपको रियर व्हील और रोड पेवमेंट दिखने चाहिए जहाँ पे वो टच हो रहे हैं आगे वाली गाड़ी के, ठीक है। उसके अलावा जब भी आप नॉर्मली अगर आप टर्न कर रहे हो, लेन चेंज कर रहे हो, तो आपने ब्लाइंड स्पॉट देखा या नहीं देखा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, रियर व्हील्स, साइड्स आप कैसे देख रहे हो, आपने साइड मिरर्स देख रहे हैं नहीं देखे हैं, ब्लाइंड स्पॉट चेक करते हो या नहीं करते हो, फॉलो डिस्टेंस आप मेंटेन करते हो या नहीं करते हो, ये सारी चीज़ें आपकी वो नॉर्मल ड्राइविंग में चेक करते हैं। अब आते हैं आपका जो आपके जी टू के मैन्यूवर्स होते हैं स्पेशली, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो जी टू के जैसे मैन्यूवर्स होते हैं आपके तीन होते हैं, road side stop, three point turn और पैरेलल पार्किंग। तो इन जनरली इन तीनों मैन्यूवर्स में वो आपके तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर रखे हैं। तो जैसे सबसे पहले हम रोड साइड स्टॉप डिस्कस करते हैं। सो रोड साइड स्टॉप में आपने स्टॉप को कैसे अप्रोच किया है, कैसे आप रुके हो और कैसे आपने अपनी गाड़ी को वापस आगे चलाना शुरू किया। So first thing is always traffic check. आपको रुकना है, आपको ट्रैफिक चेक करना है, आपको इंटरसेक्शन क्रॉस करना है, आपको ट्रैफिक चेक करना है। तो आप रुक रहे हो, आपने ट्रैफिक चेक किया, क्योंकि अब आप, आप साइड में स्टॉप कर रहे हो तो there is a very high chance कि आपको आपके साइकिल हो सकती है, पेडेस्ट्रियन हो सकता है, कुछ हो सकता है, तो आपको ब्लाइंड स्पॉट भी अपना चेक करना है। सिग्नल वही जैसे हमने डिस्कस किया था कि एटलीस्ट वो seven to eight times blink होना चाहिए या एटलीस्ट आपको तीन सेकंड पहले सिग्नल देना है। स्पीड, तो आपको जब आप रुक रहे हो तो आपने इवनली ब्रेक करना है, स्मूथली ब्रेक करना है, एब्रप्टली ब्रेक नहीं करना है, या ये नहीं कि आपने तेज़ी से ब्रेक किया फिर ब्रेक को पैडल छोड़ रिलीज़ कर दिया और फिर आपने दोबारा तेज़ी से ब्रेक किया। पोजीशन, पोजीशन क्या है आपकी, अगर आप, आप थर्टी सेंटीमीटर तक का गैप होना चाहिए जब हम रोड साइड स्टॉप करते हैं या थ्री पॉइंट टर्न लेते हैं तो थर्टी सेंटीमीटर के आसपास का गैप होना चाहिए हमारा, और गाड़ी जो है वो कर्व से पैरेलल होनी चाहिए, मतलब ये नहीं हो कि गाड़ी बहुत ज़्यादा टेढ़ी हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जब वो, जब हम रुकते हैं तो हमको क्या करना है, हमें अपने जैसे जिसको हैजार्ड लाइट, पार्किंग लाइट बोला जाता है या फोर वे सिग्नल बोला जाता है, जिसमें आपके फ्रंट बैक लेफ्ट राइट चारों सिग्नल ब्लिंक करते हैं, तो वो सिग्नल हमने ऑन किए नहीं किए, हमने अपनी गाड़ी को न्यूट्रल किया या पार्किंग में डाला अगर हमारा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है और हमने पार्किंग ब्रेक को पुल किया या नहीं किया। इसके बाद जब हम रिज्यूम करते हैं अपनी गाड़ी तो सबसे पहला चीज़ क्या है कि हमको जो ब्रेक है हमारी वो हमें ब्रेक नीचे करनी है, जो हमने पार्किंग ब्रेक किया था, या अगर हमने पार्किंग गियर पे गाड़ी है तो हमें गियर चेंज करना है। फिर हमें जो हमने फोर वे फ्लैशर्स ऑन किए थे या जो फोर वे अपना सिग्नल ऑन किया था वो हमें ऑफ करना है। उसके बाद हमें ट्रैफिक चेक करना है, तो हम ट्रैफिक चेक करेंगे और उसके बाद हमें सिग्नल देना है। तो फोर वे सिग्नल ऑफ करके उसके बाद हमने सिग्नल दिया, ट्रैफिक चेक किया और उसके बाद हमने नॉर्मली एक्सेलरेट करना शुरू किया। ओवर एक्सेलरेट या स्लोली एक्सेलरेट नहीं करना है, नॉर्मली करना है। और फिर नेक्स्ट थिंग, सिग्नल हमने कैंसिल किया नहीं किया। बहुत लोग प्रेशर में आके सिग्नल कैंसिल करना भूल जाते हैं, इवन वो लेन चेंज करते हैं तो वो सिग्नल कैंसिल करना भूल जाते हैं, तो ये भी ऑब्जर्व किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं थ्री पॉइंट टर्न की। तो approach is same, traffic check, signal दिया नहीं दिया, स्पीड मेंटेन करी नहीं करी, पोजीशन क्या है। तो रुकना तो जैसे रोड साइड स्टॉप पे है वैसे ही थ्री पॉइंट टर्न पे है। उसके बाद जब हमें टर्न लेना है तो अब हम अगर हम जैसे अगर हम राइट साइड पे रोड पे खड़े हैं तो हमें लेफ्ट साइड पे रोड के मिडल पे जाना है। तो सबसे पहले हमने ट्रैफिक चेक करना है कि कोई ट्रैफिक ना हो, कोई ट्रैफिक आ रहा है, आगे से ट्रैफिक है, पीछे से ट्रैफिक है। जब आप स्टैंड स्टिल पोजीशन पर हो, रोड के साइड पे खड़े हो, तो जो भी आपको ट्रैफिक नज़र आता है आप उसको जाने दोगे, ब्लॉक नहीं करोगे। तो आपने ट्रैफिक चेक किया, ब्लाइंड स्पॉट चेक करोगे, आप अपना सिग्नल दोगे। तो जैसे अगर आप लेफ्ट साइड पे आप रोड के बीच में आ रहे हो तो आप लेफ्ट सिग्नल दोगे, लेफ्ट ब्लाइंड स्पॉट चेक करोगे, रोड के बीच में आओगे। फिर आपको बैक करनी है तो आप राइट का सिग्नल दोगे, राइट साइड पे ब्लाइंड स्पॉट चेक करोगे और आप अपनी गाड़ी को बैक करोगे। तो आप ये सारी चीज़ें करते हो या नहीं करते हो, वन रिवर्स में आपने कर पाए या नहीं कर पाए, कर्व को तो नहीं हिट किया आपने, ठीक है, गियर स्टेयरिंग आप कैसे मैनेज कर रहे हो, बैक फॉरवर्ड आप कैसे मैनेज कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें वो आपकी मॉनिटर करते हैं। और उसके बाद जब आपका टर्न कंप्लीट हो रहा है तो आपने ट्रैफिक चेक किया नहीं किया, और आप स्पीड जो है आपकी वो एक्सेलरेट आपने फास्टली किया या स्लोली किया।
तो बेसिक रूल याद रखिए कि कभी भी आपको रुकना है, कभी भी आप अप्रोच करते हो सिग्नल को या आपको रोड साइड स्टॉप को, आपको ट्रैफिक चेक करना है, ब्रेक एब्रप्टली नहीं करना है, स्मूथली ब्रेक करना है और अपनी पोजीशन का ध्यान रखना है कि अगर आपको टर्न लेना है तो आप उस तरफ, अगर आपके जैसे जो रोड की जो लेन है उसके लेन के साइड में होंगे, अगर आपको स्ट्रेट जाना है तो आप लेन के बीच में होंगे, और अगर आप पार्क कर रहे हो जैसे रोड साइड पार्किंग या थ्री पॉइंट टर्न, तो आपका गैप जो है कर्व से वो थर्टी सेंटीमीटर के आसपास होना चाहिए, उससे कम होना चाहिए। नेक्स्ट थिंग जो आती है हमारी वो है पैरेलल पार्किंग। तो उसमें भी तीन स्टेप आते हैं, कैसे हम अप्रोच कर रहे हैं। Approach is exactly same, traffic check, signal, speed and then position. इसमें क्या है कि पोजीशन जो है हमारी वो अंडर सिक्सटी सेंटीमीटर्स होनी चाहिए। फिर अगर आप पार्क करते हो तो आप एक बार जरूर चेक करें अपना, जैसे आपने गाड़ी खड़ी करी तो अपने अराउंड क्या है, थ्री सिक्सटी डिग्री स्कैन करना चाहिए, ठीक है। और अगर आप जैसे अगर आप पैरेलल पार्क कर रहे हो, बैकअप करते हो तो वो ओवर टू पुलअप्स, तो अगर आपको दो बार से ज़्यादा बैक करनी पड़ती है तो वो ये भी ऑब्जर्व करते हैं। या अगर आप कर्ब को हिट कर दिया आपने, जैसे ये एक बहुत कॉमन चीज़ है जो लोग कर्ब को टच कर देते हैं। Touching a kerb is not a problem, kerb के ऊपर गाड़ी नहीं चलानी है। तो अगर आप स्लोली बैक कर रहे हो, आपको रियलाइज़ हुआ कर्ब टच हो गया, तो नर्वस नहीं होना, थोड़ा सा आगे करिए और फिर बैक करिए, बट कर्ब के ऊपर मत चढ़ाना गाड़ी, ठीक है। पोजीशन क्या है, ओवर थर्टी सेंटीमीटर आउट, फिर नॉट पैरेलल टू कर्ब, तो आप कर्ब के पैरेलल नहीं हो। फ्रंट और बैक में आप थोड़ा स्पेस छोड़ते हो गाड़ी के लिए, टर्न जो आपके आगे गाड़ी खड़ी है उसको आप थोड़ा सा स्पेस दे रहे हो, नहीं दे रहे हो। तो अपने पार्क करा तो आपको अपना हैंड ब्रेक पुल किया नहीं पुल किया, आपने अपनी गाड़ी को पार्किंग पे लगाया नहीं लगाया, और अगर आपकी गाड़ी मैनुअल है तो आपने न्यूट्रल में रखा या नहीं रखा, तो ये सारी चीज़ें वो आपकी चेक करते हैं। उसके बाद जब आप ड्राइविंग रिज्यूम करते हो तो आप कौन से आ, कैसे स्टार्ट कर रहे हो, कि आप कौन से गियर पे गाड़ी को पिकअप कर रहे हो। अगर आपकी मैनुअल ट्रांसमिशन है, first gear, second gear, third gear, signal आपने दिया नहीं दिया, ट्रैफिक चेक आपने किया नहीं किया, और आपने एक्सेलरेट कैसे किया जो हमेशा होता है। और सिग्नल अगर आप कहीं पे भी दे रहे हैं तो आपको सिग्नल को कैंसिल जरूर करना है, तो आपने सिग्नल कैंसिल किया या नहीं किया। अब हम मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग पर आते हैं जो है हमारा एक्सप्रेस वे ड्राइविंग। तो जब भी हम G Test देते हैं तो एक्सप्रेस वे ड्राइविंग होती है। कहीं कहीं पे एक्सप्रेस वे की स्पीड लिमिट हंड्रेड होती है, हंड्रेड एंड टेन होती है, और कुछ ऐसे ड्राइविंग सेंटर हैं जहाँ पे आपकी स्पीड एटी भी होती है। तो इसको भी इन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है कि आप एक्सप्रेस वे पे कैसे आप एंटर करते हो, मर्ज होते हो, कैसे आप एक्सप्रेस वे पे गाड़ी चलाते हो, और थर्ड थिंग है जो आप कैसे आप एक्सप्रेस वे को एग्जिट करते हो। और एक और चीज़ है, चौथी चीज़ जो हम पहले ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं वो है लेन चेंज, कि आप एक्सप्रेस वे पे लेन चेंज कैसे करते हो, तो वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सो, जब आप एक्सप्रेसवे पे हैंड आप मर्ज कर रहे हो तो आपने ट्रैफिक चेक किया नहीं किया, ब्लाइंड स्पॉट चेक किया नहीं किया, सिग्नल जब आपको मर्ज करना है तो सिग्नल दिया या नहीं दिया, अगर आपके आगे कोई गाड़ी है या कोई लेन में गाड़ी चल रही है आपको उसके पीछे मर्ज करना है, ठीक है, या आपको जो पीछे गाड़ी जो आपके जो अगर गैप है, मतलब बेसिकली किसी गाड़ी के इमीडिएटली आगे नहीं मर्ज करना है, तो वो आपने गैप मेंटेन किया या नहीं किया टू टू थ्री सेकेंड्स का, ठीक है, आ, कि जब आप एक्सेलरेशन लेन से बाहर आ रहे हैं। स्पीड, तो आप स्पीड लिमिट के अकॉर्डिंगली गाड़ी चला रहे हो, बहुत ज़्यादा फास्ट या स्लोली तो नहीं मर्ज कर रहे हो। तो अगर स्पीड लिमिट हंड्रेड की है सो इट इज़ रिकमेंडेड कि आप नाइन्टी प्लस पे मर्ज करें, मतलब स्पीड लिमिट माइनस टेन चलता है और अप्रॉक्सीमेटली कोशिश करिए स्पीड लिमिट के आसपास रहे। और अगर आपका हाईवे पे ट्रैफिक ज़्यादा है तो उसके अकॉर्डिंगली आपकी ऑब्वियसली स्पीड मेंटेन होगी, तो हो सकता है कि वो ट्रैफिक जैम है या कुछ है तो आप हो सकता है फोर्टी फिफ्टी सेवेंटी की स्पीड भी मर्ज कर रहे होंगे, ठीक है। फिर आप मर्ज कैसे करते हैं, वही जैसे हमने लेन चेंज में डिस्कस किया था, शार्प टर्न तो नहीं ले रहे हो तो शार्पली लेन चेंज चेंज कर रहे हो आप जब आप मर्ज कर रहे हो, और आपने सिग्नल ऑफ किया या नहीं किया, ठीक है। ड्राइविंग अलॉन्ग, जब आप नॉर्मली ड्राइव कर रहे हो तो आप ट्रैफिक चेक कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, ठीक है। स्पीड जो है आपकी, आप ओवर लिमिट चला रहे हो या आप स्पीड लिमिट फॉलो नहीं कर पा रहे हो, अनइवन है कि आपकी स्पीड 90 पे ड्रॉप कर रही है फिर 110 जा रही है, तो आप मेंटेन नहीं कर पा रहे हो 100 के आसपास, वो ये चेक करते हैं। और आगे वाली गाड़ी से जो आपका स्पेसिंग है वो कितना है, टू टू थ्री सेकेंड्स है। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ वो है कि अगर आप किसी के साइड में चल रहे हो किसी गाड़ी के, तो आप उसके ब्लाइंड स्पॉट पे तो नहीं चल रहे हो, जो बहुत ज़्यादा पॉसिबल है ट्रक होता है जब। तो लेट्स अज्यूम एक ट्रक चल रहा है और आप उसके साइड में चल रहे हो, अब आपको लग रहा है कि मेरे को हंड्रेड की स्पीड लिमिट मेंटेन करनी है, बट ये देखिए कहीं आप उसके ब्लाइंड स्पॉट पे तो नहीं हो, क्योंकि ट्रक जब लेन चेंज करता है तो ट्रक का जो एरिया होता है वो बहुत बड़ा होता है। तो कोशिश करिए ट्रक के ब्लाइंड स्पॉट पे ना करें, तो थोड़ा स्लो करके या तो ट्रक से पीछे हो जाए और या आप हल्का सा एक्सेलरेट करके ट्रक को ओवरटेक कर लें। आप अपने एग्जामिनर को बता दें कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने अगर अपनी स्पीड कम करी या थोड़ी सी मतलब हंड्रेड से हंड्रेड फाइव पे गए तो आप क्यों गए, ठीक है। उसके बाद जब आप एग्जिट करते हो हाईवे को तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कभी-कभी गलती से हम क्या करते हैं कि जो हमारी नॉर्मल हाईवे की ड्राइविंग लेन होती है हम उसमें ही अपनी स्पीड स्लो कर लेते हैं, तो वो नहीं करना है, ठीक है। तो आप जब भी आप, आपको लेन चेंज करना होगा, क्योंकि जो आपकी रैंप होगा तो आपने रैंप पे जब आप जा रहे हो जहाँ से आपको उतरना है नीचे, तो उसमें आपने सिग्नल दिया, आपने मिरर चेक किया, ब्लाइंड स्पॉट चेक किया, ठीक है, ये सब आपने करा है या नहीं किया है। तो एग्जिट लेन जो है आप एग्जिट लेन में मर्ज हुए और उसके बाद आपने शार्प टर्न नहीं लिया और आपने जो स्लो किया है वो एग्जिट लेन पे आने के बाद स्लो किया है, एब्रप्टली नहीं चेंज किया है, रफ स्लोइंग नहीं है आपकी, और स्पेसिंग मेंटेन है, गैप मेंटेन है।
और आपका सिग्नल जो है वो आपने अपना सिग्नल टर्न ऑफ किया या नहीं किया, तो ये सारी चीज़ें वो आपकी एक्सप्रेसवे ड्राइविंग पे चेक करते हैं। तो ये वीडियो को आप एटलीस्ट तीन से चार बार ज़रूर देखिएगा अपना टेस्ट देने से पहले, ताकि आपको ये आइडिया रहे कि वो एग्जामिनर आपका क्या-क्या चीज़ें चेक करता है। और उसके बाद हम बात करेंगे कि डिस्क्वालिफिकेशन के रीजंस क्या-क्या हो सकते हैं अपार्ट फ्रॉम, एक तो आपने नॉर्मली अपने ड्राइविंग एरर्स किए जो जिसमें वो आपको मार्क्स दे रहा है, तो उसकी वजह से। उसके अलावा अगर उसको लगता है कि आपका कोई प्रिवेंटेबल कोलिजन, कोई आपका एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया जो प्रिवेंटेबल था उसके अकॉर्डिंगली, तो वो आपके अगेंस्ट जाएगा। डेंजरस एक्शन, तो आपने डेंजरसली ड्राइव करी, या आपको लेफ्ट टर्न लेना है तो आपने डेंजरसली लेफ्ट टर्न लिया which may be not safe for the traffic that is coming from the front. और कोई आपने रूल फॉलो नहीं किया, तो जैसे सिंपल वर्ड्स में कि लेट्स से कि आपने सीट बेल्ट नहीं पहनी, तो अगर आप कोई रूल फॉलो नहीं करते which is very low in chance but still, ठीक है। और अदरवाइज वो आपको एक और दे सकते हैं कि इनएडिक्वेट स्किल्स, तो उनको लगता है कि आपकी ओवरऑल स्किल्स आपकी पुअर हैं, तो वो आपको इसमें भी डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ वो है कि अगर आप अपना एग्ज़ाम फेल करते हैं, ठीक है, वैसे मैं नहीं चाहता, मैं ये बिल्कुल नहीं सोचता कि आप अपना एग्ज़ाम फेल करिए, मैं वीडियो इसीलिए बनाता हूँ कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में अपना पास करिए एग्ज़ाम, बट इन केस आप अपना एग्ज़ाम फेल करते हैं तो आप ऑन्टारियो, जहाँ पे आपने अपना एग्ज़ाम रजिस्टर किया था, ऑन्टारियो Drive Test centre की वेबसाइट पे जाए, वहाँ पर आप अपने ये ड्राइविंग स्कीम, अपना ये मार्क्स स्कीम निकाल सकते हैं, जिसमें आपको पता चलेगा कि आपने फेल क्यों किया। तो ये कुछ टेन टू फिफ्टीन डेज़ का टाइम होता है जिसके अंदर अंदर आप अपनी एग्ज़ाम शीट निकाल सकते हैं। तो इसमें आपको एग्जैक्ट रीजंस मिलेंगे कि आपने क्या गलती कर दी। बहुत बार आपको नहीं पता होता, आपको लगता है कि यार ये मेरा एग्जामिनर्स अच्छा नहीं था और एग्जामिनर्स ने आपको मार्क्स नहीं दिए, वट एवर रीजंस आप कुछ सोचते हैं, बट इट इज़ इंपॉर्टेंट कि आपको ये पता तो हो कि एग्जामिनर को क्या लगा आपके बारे में, तो वो आप अपनी एग्जाम शीट निकाल सकते हैं। आई होप आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा और ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो। आप अपना Driving Test एक बार में क्लियर करें। So please like it, share it with your friends and family, and सबसे ज़रूरी चीज़ वो है कि आप इसको एटलीस्ट दो से तीन बार देखें अपना Drive Test देने से पहले। Thank you, have a good one.